इंडिया की क्राइम रिपोर्ट उठा के देख लें, बलात्कार, हत्या का प्रयास, बहुजनों पर ट्रेसपास, बहुजनों की संपत्तियों पर ट्रेसपास, बहुजनों पर अत्याचार, ये लगातार बढ़ते जा रहे हैं। मायावती अगर सुन रही हैं इस मूवमेंट को या भाई चंद्रशेखर सुन रहा है तो उनको मैं स्पष्ट शब्दों में निवेदन करते हुए ये कहूंगा कि आपका मूवमेंट, आपका जो सकारात्मक मूवमेंट वो नकारात्मकता की ओर जा रहा है, कुछ वर्ग विशेष के पोषण के कारण, अति पोषण के कारण। आप बहुजन को शामिल करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपसे सब, सबसे बड़े राष्ट्रीय नेताओं को इकट्ठा होना पड़ेगा और साथ बैठना पड़ेगा। भारत के संविधान में भारत संविधान को बदला जा सकता है, ऐसा हरगिज नहीं हो सकता, क्योंकि भारत की संविधान की प्रस्तावना में चेंज नहीं लाया जा सकता। कि संविधान बदलने की बात वो लोग करते हैं जो संविधान को गाली देते हैं, हमारे बाबा साहेब को गाली देते हैं, वो नहीं कर रहे हैं। सबसे बड़ी दुश्मन तो अपन है, हम हैं, बहुजन हैं, जो अपन उस कारवां को पीछे लेके जा रहे हैं।
लगातार लोग कह रहे हैं कि संविधान खत्म हो जाएगा, 24 के इलेक्शन के बाद संविधान खत्म हो जाएगा। लगातार संविधान में कई सारे अमेंडमेंट भी हुए हैं, पूरे विपक्ष को है, कई सारे सांसदों को संसद के बाहर भी निकाल दिया गया और उसके बाद लगातार कानून बनाए गए। तो कहीं ना कहीं बहुजन समाज में एक डर है कि अब संविधान बदल जाएगा, जो उसके हक अधिकार हैं जो वैसे ही उसको नहीं मिल रहे हैं, तो संविधान बदलने के बाद तो हक अधिकार उसके वैसे ही छीन जाएंगे। तो आपको क्या लगता है कि ये अफवाह है, संविधान को जिस तरीके से बदलने की बात कही जा रही है?
जैसा कि आपने बताया कि संविधान खतरे में है या संविधान को बदलने की बात की जा रही है, ऐसा हमारे बाबा साहेब अंबेडकर ने जब प्रथम बार संविधान को प्रथम प्रथम नागरिक राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी को देते हुए ये शब्द कहे थे कि संविधान अगर गलत हाथों में पड़ जाएगा तो वो गलत ही साबित होगा, अच्छा संविधान है फिर भी गलत साबित होगा। ये बातें जहां तक चरितार्थ होती नजर आ रही हैं इस परिप्रेक्ष्य में, और हमारे माननीय मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री अशोक जी गहलोत बार बार ये कह चुके हैं कि संविधान खतरे में है, देश में अलग माहौल चल रहा है, और ये सारी चीज़ें, सभी चीज़ें जो बहुजन समाज है उस उसकी नाकामयाबी साबित हो रही है। क्योंकि बाबा साहेब अंबेडकर साहब ने ये कहा था कि मेरे जो मानने वाले हैं, मेरे अनुयायी हैं, वो इस मिशन को आगे ना ले जा सकें तो कोई बात नहीं, उस मिशन को पीछे एक कदम भी मत ले जाने देना। वो आज की डेट में चरितार्थ साबित हो रही हैं दोनों बातें। संविधान को भी खतरे में किया जा रहा है और लगातार किया जा रहा है। और रही बात इस मूवमेंट को पीछे ले जाने की, तो मैं इसमें किसी बात की अतिशयोक्ति या ऐसा कुछ नहीं करने की बात नहीं कहूँगा, बहुजन बहुजन मूवमेंट को खत, कमजोर नहीं कहूँगा, लेकिन यह बात दबे मन से, खुले मन से स्वीकार करनी पड़ेगी, क्योंकि हम इस मूवमेंट को पीछे लेके जा रहे हैं।
क्योंकि असामाजिक ताकतें लगातार बहुजन समाज पर हावी हो रही हैं। इसका सबसे बड़ा सबसे बड़ा और बड़ा कारण है क्राइम रिपोर्ट। इंडिया की क्राइम रिपोर्ट उठा के देख लें, बलात्कार, हत्याएं, हत्या का प्रयास या ट्रेसपास, बहुजनों पर ट्रेसपास, बहुजनों की संपत्तियों पर ट्रेसपास, बहुजनों पर अत्याचार, ये लगातार बढ़ते जा रहे हैं, बहुसंख्यक रूप से बढ़ते जा रहे हैं, इस रूप से बढ़ते जा रहे हैं जिससे ऐसा लग रहा है कि माहौल बहुजनों के विपरीत है। उसके बावजूद भी बहु-, बहुजन, उसके बावजूद भी बहुजन अपना मूवमेंट को चेंज नहीं कर पा रहा है, घर से उठ नहीं रहा है, रोड पे नहीं जा रहा है, अपने हक अधिकार के लिए लड़ नहीं लड़ रहा है।
लेकिन लगातार मूवमेंट तो चल रहे हैं ना, वामन मेश्राम है, चंद्रशेखर हैं, मायावती हैं और इतने सारे लाखों संगठन लगातार मूवमेंट कर रहे हैं, जन जागृति कर रहे हैं। उसके बाद भी बहुजन जो है वो लोकसभा, राज्यसभा के संसद तक नहीं पहुंच पा रहा है। और अगर संसद तक पहुंच भी रहे तो वो तमाम बहुजन समाज ऐसा कहता है कि 131 गुलाम सांसद जो है वो पहुंच जाते हैं वहां तक।
मैं मैं विकास जी आपको एक इस स्पष्ट बात कह देता हूं, जितने भी मूवमेंट चल रहे हैं, मैं बहुजन मूवमेंट के विरुद्ध नहीं हूं, मैं बिल्कुल विरुद्ध नहीं हूं, लेकिन ये जो बहुजन मूवमेंट चल रहे हैं कुछ जातियों विशेष से सीमित होकर रह गया है।
हम्म। हम्म।
अब मैं आपने जो भी नाम तथाकथित हमारे नेताओं का, हमारे सामाजिक कार्यकर्ताओं का नाम लिया है, उनका नाम लिए बगैर मैं खुले मन से स्पष्ट शब्दों में ये कहना चाहता हूं कि कुछ जातियों विशेष को ही प्रोग्रेस मिल पा रहा है, उनकी बात सुनी जा रही है, वही संगठित हैं। जहां पद और स-, सत्ता की बात आती है उनको आगे कर दिया जाता है। पीछे हमारे, अ, रहे दबे कुचले व्यक्ति हैं, उनका, उनकी बात नहीं सुनी जाती, उनको प्रायोरिटी नहीं दी जाती। ऐसा हमें स्वीकार करना होगा। अगर महेशराम बामन जी इस बात को सुन रहे हैं तो अपने मूवमेंट में वर्ग विशेष को प्राथमिकता न देकर सभी वर्गों को प्राथमिकता दें। मायावती अगर सुन रही हैं इस मूवमेंट को, या भाई चंद्रशेखर सुन रहा है, तो उनको मैं स्पष्ट शब्दों में निवेदन करते हुए ये कहूंगा कि आपका मूवमेंट, आपका जो सकारात्मक मूवमेंट वो नकारात्मकता की ओर जा रहा है, कुछ वर्ग विशेष के पोषण के कारण, अति पोषण के कारण। मान लेते हैं कि किसी वर्ग विशेष को प्राथमिकता ज्यादा दी जा सकती है संख्या बल के आधार पर, लेकिन पांच बच्चों, पांच अगर किसी के बच्चे हैं और पांच बच्चों में सबसे कमजोर बच्चा है तो उसका भी पोषण करना मां का अधिकार है, बड़े भाई का अधिकार है, उसका अधिकार है, उसको करना ही पड़ेगा। नहीं करेंगे तो उसके घर पर हमला होगा, उसे मार दिया जाएगा, वो घर एक नहीं होगा तो उसे मार दिया जाएगा। ये एग्जाम्पल है और एग्जाम्पल चरितार्थ हो रहा है। विकास जी
तो क्या कहें, जो लगातार जो संविधान को लेकर ये अफवाहें हैं या वास्तव में इस तरीके की पिक्चर 2024 के बाद नजर आएगी बहुजन समाज में?
देखिए विकास जी, इस मुद्दे को मैं चुनाव राजनेता नहीं हूं, फिर भी आपको स्पष्ट शब्दों में कह देता हूं, चुनाव अपनी जगह है, और देश आज़ाद हुए सत्तर पचहत्तर साल हो चुके हैं और सत्तर पचहत्तर सालों में जिस प्रकार से कोरोना काल के बाद सैकड़ों से लेके सैकड़ों एक्ट को डिमोलिश कर दिया, खत्म कर दिया गया है और बहुजन कुछ नहीं बोल रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
इसलिए ये बहुजन की सोई हुई सोई हुई समाज है, ये बहुजन सोया हुआ है और इतने एक्ट खत्म होने के बाद वो उठ नहीं रहा है, जाग नहीं रहा है।
हम्म।
सिर्फ मात्र और मात्र दो अप्रैल को वो जागा था जब सुप्रीम कोर्ट ने एक डिसीजन दिया था और उस सुप्रीम कोर्ट के मूवमेंट के बाद बहुत बड़ा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ऐसा ऐसी ऐसी चीजें हुई।
हम्म।
उन चीजों के कारण वो एक मात्र एक क्षणिक मात्र क्षणिक मात्र प्रतिकार था। ये प्रतिकार बहुजन को लगातार करना पड़ेगा, इस प्रतिकार को ब-, ब-, बड़े मूवमेंट में बदलना पड़ेगा। इन सभी जो तथाकथित नेता जो आपके ने अभी नाम गिनाए विकास जी, उनको सभी को एक प्लेटफॉर्म पे आना पड़ेगा।
हम्म।
और बहुजन के नाम पर आपके पास ओबीसी से कोई बड़ा चेहरा आपके पास नहीं है, ओबीसी से कोई बड़ा चेहरा नहीं है और संख्या बल में सबसे ज्यादा वो है एससी, एसटी एंड माइनॉरिटी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तीन मा-, तीन कूक रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हमें मारा, लेकिन ओबीसी सबसे बड़ा फैक्टर है जो अभी किसी और तथाकथित व्यक्ति के साथ पास बैठा है और उस तथाकथित व्यक्ति की सेवा में लगा हुआ है।
हम्म। हम्म।
ये
तो कांशीराम जी जो कहते थे पचासी परसेंट बहुजन है, तो वो पचासी परसेंट का क्या है?
पचासी परसेंट बहुजन में
वो कहावत है या फिर ऐसी ही है?
नहीं, पचासी बा-, मान्यवर काशीराम जी की बात सत, बिल्कुल सत्य है और गो एकदम नितांत सत्य, क्योंकि ये जो पिचासी परसेंट वाली बात है वो सही है।
हम्म।
इसमें S C, S T and OBC को, एस सी, एस टी को जोड़ दिया जाए तो वो सत्रह और बारह वो होंगे लगभग मेरे हिसाब से। और जो पी-, जो आप कह रहे हैं सत्ताईस परसेंट, अट्ठाईस परसेंट जो भी है तथाकथित ओबीसी, वो आपको बहुजन की श्रेणी में नहीं मानता, वो अभी उच्च वर्ग में जाकर बैठ गया है।
हम्म। हम्म।
इसका सबसे बड़ा तथा उदाहरण यही है कि अभी वो सारे बहु, कोई भी बड़ा चेहरा, ओबीसी का बड़ा चेहरा आपके समक्ष नहीं है। अगर है विकास जी तो एक नाम गिना दीजिए मेरे को, क्या बहुजन मूवमेंट का एक चेहरा आपके पास है? नहीं है आपके पास। आप, आपको इस
तो अखिलेश यादव भी लगातार बहुजन की बात कर रहे हैं, केशव प्रसाद मौर्य हैं, तमाम नेता हैं जो लगातार बात कर रहे हैं बहुजनों की, लगातार वो मनुवाद के खिलाफ बातें कर रहे हैं।
ये ए, ए, एक मैं इसमें निवेदन करूंगा, वो केशव प्रसाद जी मौर्य साहब का नाम लिया और जो भी आपने एक नाम लिया अखिलेश जी, वो एक क्षेत्र विशेष से बंधे हुए हैं, क्षेत्र विशेष से बंधे हुए हैं।
हम्म। हम्म। अखिलेश यादव, हम्म। हम्म। हम्म।
और कभी बुआ और बबुआ एक साथ आए थे, उसके बाद में बुआ और बबुआ एक साथ नहीं आए।
हम्म। हम्म।
और अगर यूपी की आप गणित बैठा लें तो बुआ और बबुआ की नेक्स्ट सरकार जो गई है, अगर दोनों शामिल लड़ते तो वो चुनाव में जीतते।
हम्म।
तो आप बहुजन एक नहीं हैं, आप बहुजन को शामिल करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपसे सब, सबसे बड़े राष्ट्रीय नेताओं को इकट्ठा होना पड़ेगा और साथ बैठना पड़ेगा।
तो फिर से मैं सवाल मेरा वही है एडवोकेट साहब कि जो संविधान को लेकर जो बातें कही जा रही हैं उसको कितना लग रहा है आपको?
हुक्म।
ये लगातार अमेंडमेंट तो हो गए हैं, तो क्या 24 के बाद संविधान बचेगा या फिर नया संविधान लागू होगा?
इंडियन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारत का संविधान बाबा साहेब ने इस इस मनोविका मनो योजना से बनाया था कि सभी का साथ हो, सभी का विकास हो, पिछड़े अगड़ों का सबका हो।
हम्म, हम्म।
इसकी संविधान की प्रस्तावना स्पष्ट है कि हम भारत के लोग, भारत के गणराज्य को लोकतांत्रिक गणराज्य, साम्राज्यवादी, संपन्न निरपेक्ष राज्य बनाने चाहते हैं और बनाएंगे। ये उस संविधान की प्रस्तावना है। उस प्रस्तावना को कितने भी लोग, कितने भी लोग आए और कितने ही लोग चले जाएं, भारत की मूल संविधान का इंटरप्रिटेशन इसको बदला नहीं जा सकता है, लेकिन इसको तोड़ा मरोड़ा जा सकता है, तोड़ा मरोड़ा जा सकता है। इसका एक उदाहरण आपको मैं इंदिरा गांधी के टाइम में बताऊंगा। उसकी प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द हटा दिया गया था। उस शब्द को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने पुनः उसको डाला और कहा कि उसकी संविधान की मूल भावना के अंतर्गत उसमें परिवर्तन नहीं लाया जा सकता। यानी कि अभी जो सरकार है और आपकी जो मन, आपकी जो इच्छाएं हैं, मनसाएं हैं, आपको आशंकाएं लग रही हैं कि भारत के संविधान में भारत संविधान को बदला जा सकता है, ऐसा हरगिज नहीं हो सकता, क्योंकि भारत की संविधान की प्रस्तावना में चेंज नहीं लाया जा सकता। एग्जाम्पल ही मैं एक एक उदाहरण दूंगा आपको कि अगर मैं कहता हूं कि आर्टिकल 14 और 21 और हटा दिए जाएं, वो हटा दिए जाते हैं, अनटचेबिलिटी हटा दिए जाते हैं, तो क्या भारत की भारत की जनता इससे मानेगी? इसका सबसे बड़ा 2 अप्रैल को जो मूवमेंट चला था, जिसमें स्पष्ट कहा गया था, चंद्रशेखर जी, चंद्रशेखर आजाद द्वारा चलाया गया था वो मूवमेंट, वो इसी लेवल पे था कि एट्रोसिटी एक्ट में बेल, एंटीसिपेटरी बेल ग्रांट हो, हो, होने की अमेंडमेंट किया गया था, जबकि वो वो ऑर्डर गलत गलत साबित किया, क्योंकि बाद में सभी बहुजनों ने उसका विरोध किया। तो जो ही संविधान के अंतर्गत किसी भी प्रकार का बड़ा इंटरफेयर होगा तो भारत की जनता, बहुजन जनता सड़कों पे आएगी इसी तरह 2 अप्रैल की तरह, और उस उस अमेंडमेंट को रोकेगी। लेकिन मेरी बहुजन समाज से एक निवेदन है आपके प्लेटफॉर्म माध्यम से, और आपको ये मेरे प्लेटफॉर्म माध्यम के निवेदन करूंगा और आप भी अच्छा मूवमेंट चलाइएगा कि इस संविधान को बचाने के लिए या संविधान की जो रक्षा के लिए जो आशंकाएं हैं कि उसे बदल दिया जा सकता है, बदला जा सकता है, उसको रोकने के लिए आपको अवेयर होना पड़ेगा, एक प्लेटफॉर्म पे आना पड़ेगा। S C, S T, OBC and minority को एक प्लेटफॉर्म पे आना होगा। मैंने ये नहीं कह रहा हूं कि संविधान बदलने की बात वो लोग करते हैं जो संविधान को गाली देते हैं, हमारे बाबा साहेब को गाली देते हैं, वो नहीं कर रहे हैं। सबसे बड़ी दुश्मन तो अपन है, हम हैं, बहुजन हैं, जो अपन उस कारवां को पीछे लेके जा रहे हैं। ठीक है सर। और रही बात हमारे संविधान में अमेंडमेंट की, तो इंदिरा गांधी वन थर्ड मेजोरिटी में थी, वो संविधान संशोधन करने की मेजोरिटी में थी, उसने कई संविधान संशोधन किए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने उसको खत्म कर दिया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया भी अभी इंडिया भी बहुत बड़ी चौथा स्तंभ है डेमोक्रेसी का, और लगातार लगातार और लगातार सुप्रीम कोर्ट इंडिया ने भारत सरकार भारत सरकार की विभिन्न आदेशों को डिमोलिश किया है समय समय पर, और लगातार अखबारों में आप पढ़ रहे हैं, आपके माध्यम से हम सुन रहे हैं, और Supreme Court of India on desk सब कुछ कह चुका है। बहुजन अवेयर नहीं होगा तब तक ये कोशिशें होती रहेंगी। मेरा विकास जी नोट कर लीजिएगा पॉइंट, कोशिशें होती रहेंगी, इसको चेंज नहीं किया जा सकता।